खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
और अब सीधा आपको मध्य प्रदेश के खरगोन ले चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक जनसभा को संबोधित कर रहे हैं।
आशीर्वाद प्राप्त करने का अवसर मिला है। साथियों, इस रविवार को जब आप मतदान केंद्र पर पहुंचेंगे तो इतिहास रचने वाले हैं। आप दशकों बाद दशकों बाद लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने वाले हैं। इस बार आप सिर्फ एक वोट नहीं डालने वाले, बल्कि विकसित और वैभवशाली नए भारत की नींव को मजबूत करने वाले हैं। साथियों, लोकतंत्र में चुनाव सरकार बनाने के लिए होता है। राजनीतिक दल और जनप्रतिनिधि उम्मीदवार आपसे अपनी अपनी नीयत और नीति के हिसाब से वोट मांगते हैं, लेकिन 2019 का ये चुनाव पहले के चुनावों से बिल्कुल भिन्न है, अभूतपूर्व है। इस चुनाव का नेतृत्व देश की जनता कर रही है, आप लोग कर रहे हैं। मतदान किसी दल के लिए नहीं, बल्कि पूरा देश, देश का हर मतदाता इस बार मतदान दल के लिए नहीं, देश के लिए कर रहा है। जनता सिर्फ सरकार बनाने के लिए नहीं, बल्कि देश बनाने के लिए, देश का भविष्य बनाने के लिए, 21वीं सदी का नया भारत बना के लिए जनता जनार्दन खुद मैदान में है। भाइयों बहनों, मैंने सालों तक पार्टी का काम किया है। मैं कभी मध्य प्रदेश का भी प्रभारी रहा हूं। यहां की हर जिले को छान मारा है। जब गुजरात में चुनाव होता था तो मुझे धार, खरगांव, झाबुआ सब लोग मदद के देते थे। जब यहां चुनाव होता था तो मैं भी मदद के लिए आता था। मेरा परिचय आप लोगों से बहुत पुराना है। मेरी और भा-, आपकी भाषा भी एक है, हम एक जैसा ही बोलते हैं। हम इतनी बड़ी पार्टी है, कुशाभाऊ ठाकरे जैसे महापुरुषों के तपस्या से बनी हुई पार्टी है। लेकिन मैं बताऊं, कोई बुरा मत मानना भाई, चुनाव के दिन है, बुरा मत मानना। मैं संगठन मंत्री था तब भी, मैं पार्टी के संगठन का काम करता था तब भी, हमने पार्टी को इतनी बड़ाई बनी बनाई तो भी, इतने चुनाव के कालखंडों के बाद सातवां चरण चलता हो, आखिरी दिन हो, आखिरी सभा हो, किसी संगठन की ताकत नहीं है इतनी बड़ी सभा करने की, इम्पॉसिबल। मैं तो, मैं तो सर झुकाकर कहता हूं, मैं संगठन का काम करता तो नहीं कर पाता। ये पार्टी का, ये पार्टी का दबदबा नहीं है, ये आपके दिलों की आवाज है भाइयों। दिल्ली में लोग चर्चा करते हैं, चुनाव उब चुका है, थक गए हैं, लंबा हो गया है। ये जो थके हुए लोग हो ना, ये मेरे आदिवासियों के बीच आके बैठो, नई ऊर्जा मिल जाएगी। ये पॉलिटिकल पंडित जरा समझो देश का मिजाज क्या है। अद्भुत, सौ सौ सलाम आपको। आपने 2019 के चुनाव में एक नया रंग भर दिया भाइयों, और मेरे आदिवासियों ने भर दिया। मैं जितना आपका धन्यवाद करूं कम है। भाइयों बहनों, 21वीं सदी के भारत के, नए भारत के इन्हीं निर्माताओं के उत्साह का परिणाम है कि आज देश कश्मीर से कन्याकुमारी, कच्छ से कामरूप, पूरा देश कह रहा है अबकी बार, अबकी बार। और 3-4 दिन से तो मैं सुन रहा हूं, अबकी बार 300 पार, अबकी बार, अबकी बार, फिर एक बार, फिर एक बार। ब-, भाई और बहनों, मुझे प्रसन्नता है कि देश राष्ट्रभक्ति की प्रेरणा, अंत्योदय के दर्शन और सुशासन के मंत्र को लेकर चल रही भारतीय जनता पार्टी के प्रति अपना विश्वास हिम्मत और हौसले के साथ प्रकट कर रही है। मुझे संतोष है कि हमारे सपूतों के सम्मान में, शौर्य के सम्मान में पूरा देश खड़ा हो रहा है। भाइयों और बहनों, आतंकवाद और नक्सलवाद को खत्म करने की हमारी प्रतिबद्धता को जनता जनार्दन का भरपूर समर्थन मिला है। ये देश की भावना है कि आतंकियों को घर में घुसकर मारा जाए। मेरे आदिवासी भाइयों बहनों, मुझे बताइए, ये घर में घुसकर मारने वाला रास्ता सही है कि गलत है? आप खुश हैं? ये मोदी घर में घुस करके मारता है तो आपका सीना चौड़ा होता है, आपका माथा ऊंचा होता है, हर हिंदुस्तानी को गर्व होता है। भाइयों बहनों, यही आपके दिल की बात को जवाब दिया है हमारे वीर सपूतों ने। आइए हम वीर सपूतों का जितना गौरव करें कम है। यही नए भारत की नीति होनी चाहिए। भाइयों और बहनों, कांग्रेस सैनिकों से विशेषाधिकार छीनने पर और देशद्रोह का कानून खत्म करने जैसे विषयों को लेकर जनता के बीच गई, जिसको देश ने ठुकरा दिया है। देश इस बात पर एकमत है कि जो लोग जम्मू कश्मीर के लिए अलग प्रधानमंत्री की पैरवी कर रहे हैं, उन्हें इस चुनाव में बड़ी से बड़ी सजा दी जाए। देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? भाइयों बहनों, पूरा हिंदुस्तान दे रहा है और आप भी देने वाले हैं, मुझे पूरा भरोसा है। देश उन लोगों को भी कड़ी सजा देना चाहता है जो सोचते हैं कि सेना में, आप सुन के हैरान हो जाओगे, कर्नाटक में कांग्रेस ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया है उस मुख्यमंत्री का बयान है। और मेरे आदिवासी भाई, चाहे मेरे दाहोद के हो, झाबुआ के हो, धारकार के हो और यहां के हो, मैं इन सबको जानता हूं। ये सुरक्षा बलों में, यूनिफॉर्म की दुनिया में देश की इतनी बड़ी सेवा करते हैं, हम उनका उपकार कभी भूल नहीं सकते। इतना काम करते हैं, मैं सबको जानता हूं। लेकिन कर्नाटक में कांग्रेस ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया, उन्होंने एक बयान दिया है। ये बयान सुनने के बाद इस देश का कोई व्यक्ति आने वाले 100 साल तक कभी कांग्रेस को वोट नहीं देगा, ऐसा गंदा बयान दिया है। और अभी तक कांग्रेस ने इस बयान से उनका लेना देना नहीं है, ये बोलने की हिम्मत भी नहीं की है। सत्ता का नशा, सत्ता का शौक कांग्रेस के सर पर इतना हावी है कि इतना बड़ा गुनाह है, फिर भी कांग्रेस के मुंह से आवाज नहीं निकल रही है। भाइयों बहनों, ये कांग्रेस ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया है, उन्होंने क्या कहा है मैं बताऊं आपको? बताऊं? बताऊं? उसके बाद ये पूरे हिंदुस्तान में और मध्य प्रदेश में जीवन में कभी कांग्रेस को वोट मत देना भाई। उन्होंने क्या कहा मैं बताता हूं। उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि सेना में वो लड़के जाते हैं जिनको खाने के लिए रोटी नहीं है, वो भूखे मरते हैं इसलिए सेना में जाते हैं। भाइयों बहनों, ये हमारे संतानों का अपमान है कि नहीं है? आदिवासियों का अपमान है कि नहीं? वीर माताओं का अपमान है कि नहीं है? ये देश की सेना का अपमान है कि नहीं है? अरे कांग्रेस के चेले चपाटों और उनके साथियों, क्या भाषा बोल रहे हो? अरे मेरा आदिवासी बच्चा जब सीमा पे जाके खड़ा रहता है, वो रोटी खाने के लिए नहीं, वो गोली खाने के लिए तैयार रहता है। वो अपने सपनों के लिए नहीं, वो मेरे देश के सपनों के लिए जिंदगी खपा देता है।
क्या ये वीरों का अपमान, मेरे आदिवासी भाई बहनों का अपमान, मेरी वीर माताओं का अपमान, क्या ये देश सहन करेगा? क्या करना चाहिए? क्या उनको सजा देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? भाई और बहनों, मैं हमारे जनजातीय समाज, आदिवासी समाज का आभारी हूं कि उन्होंने कांग्रेस की सच्चाई को पूरी तरह पहचाना है और हमेशा हमेशा के लिए कांग्रेस उनके झूठ, उनके प्रपंच उसको नकार दिया है और अब आदिवासी समाज कांग्रेस के झूठ को, कांग्रेस को ही सवाल पूछने लगी है। मैं आपको, क्योंकि मैं गुजरात से आता हूं, वहां बहुत बड़ा आदिवासी समाज है, उनके बीच रह करके आया हूं, उनकी समस्याओं को जानने वाला इंसान हूं। इतना ही नहीं, मेरी एक किताब है, आदिवासियों के कल्याण के लिए कौन सा रास्ता हो, बहुत साल पहले लिखी मेरी एक किताब है जी। मेरा क्या कमिटमेंट है वो तो तब तो मैं प्रधानमंत्री भी नहीं था, किस प्रकार से काम करता हूं वो मैंने उस, और मैंने जवानी के कुछ साल सिर्फ आदिवासी इलाके में जनसेवा में एक वॉलंटियर रूप में बिताए हैं, इसलिए मैं आदिवासी समाज की सुख दुख को जानता हूं। मैं आपको इस बात के लिए भी आश्वस्त करता हूं कि जब तक, और ये मेरे शब्द आप लिख करके रखिए, जब तक मोदी है, जब तक बीजेपी है, तब तक जंगल में रहने वालों के अधिकारों को, उनकी जमीन को कोई हाथ नहीं लगा सकता। ये झूठ फैलाने वालों को सजा दो। आपके अंदर विभाजन करने का खेल खेलने वालों को जवाब दो। आपको दुविधा में डालने का नाटक ये सब लगा अटल जी की सरकार के समय भी ऐसा ही चलाया था। यही उनका खेल है। उनको आदिवासियों का कल्याण नहीं करना है। मेरी तो किताब है, जो भी उसमें आप में पढ़े लिखे हो, एकेडमिक वर्ल्ड में इंटरेस्टेड हो, जरूर उस किताब को पढ़े कि हमारी भावना क्या है। साथियों, आपका ये सेवक आदिवासी समाज की पढ़ाई, कमाई, दवाई, सिंचाई और जन जन की सुनवाई के लिए पूरी निष्ठा से काम कर रहा है। पढ़ाई के लिए देश भर में एकलव्य स्कूलों का एक व्यापक नेटवर्क बनाया जा रहा है। आदिवासी क्षेत्रों में विश्व स्तरीय खिलाड़ी तैयार करने का हमने अभियान चलाया है। वन धन केंद्रों के माध्यम से वन उपज में मूल्य वृद्धि करने के लिए हम निरंतर काम कर रहे हैं, जिससे वन उपज की अधिक कीमत मिलनी तय हुई है। यही नहीं, आदिवासी कलाकृतियों को दुनिया भर के मार्केट में ऑनलाइन पहुंचाने के लिए भी हम पूरी तरह सरकार को काम में लगाया है। आदिवासी संस्कृति और परंपरा को तकनीक के माध्यम से संरक्षित किया जा रहा है। इसके अलावा आजादी के लिए शहीद हुए आदिवासी वीर वीरांगनाओं के लिए देश भर में स्मारकों पर काम चल रहा है। जैसा मैंने भीमा नायक की बात बताई, जैसा मैंने गोविंद गुरु की बात बताई, जैसा हम झारखंड में बिरसा मुंडा जी के लिए कर रहे हैं, सारे देश में करने वाले हैं। भाई और बहनों, आज मैं उस किसान का भी आभार व्यक्त करता हूं जिसने निरंतर अपने इस सेवक पर भरोसा रखा है। बीते पांच वर्ष में बीज से लेकर बाजार तक की एक मजबूत व्यवस्था बनाने के लिए जो कदम उठाए हैं, उनको हम और गति देने वाले हैं। 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करना, डबल करने के लिए हम पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं। लागत कम हो, मूल्य उचित मिले, ये हमारा निरंतर प्रयास रहा है। अन्नदाता अब ऊर्जादाता भी बने, इसके लिए हम कदम बढ़ा चुके हैं। भाइयों बहनों, हमारे देश में किसान छोटी जमीन हो बड़ी जमीन हो, जहां सिंचाई है, नदी का पानी है, तालाब है, वहां तो 2-3 फसल ले पाता है, लेकिन ज्यादातर किसान मुश्किल से एक फसल ले पाते हैं।
हम अब उस जमीन में सोलार पैनल किसान लगाए, बिजली पैदा करे और राज्य सरकार वो बिजली खरीदे, ताकि हमारा किसान बारह महीना कमाई करता रहे, सूरज की शक्ति से कमाता रहे। इस दिशा में काम कर रहे हैं किसानों को।
तो मध्य प्रदेश के खरगोन से पीएम मोदी को आप सुन रहे थे। इस चुनाव में प्रचार की अंतिम रैली थी। एक बार फिर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का दावा किया पीएम मोदी ने।